जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों आज हम आपको लेकर के आए हैं कि indian Army भर्ती का जो फॉर्म है उसे आप किस वेबसाइट पर कहां से भर सकते हो। तो दोस्तों आज हम आपको इस ऑन इस ऑनलाइन वेबसाइट के बारे में पूरी जानकारी देंगे और बताएंगे कि फॉर्म को कहां से किस प्रकार से भर सकते हो। तो दोस्तों चलते हैं, वीडियो को पूरा देखें और बताए हुए निर्देशों के अनुसार वीडियो को फॉलो करें। तो दोस्तों हमारे वीडियो को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी सब वीडियो आप तक पहुंच सकें। तो दोस्तों चलते हैं फॉर्म को कैसे भरते हैं, भरा जाता है। ठीक है, हम आपको पूरी जानकारी देंगे, वेबसाइट बताएंगे और फॉर्म भरने का तरीका भी आपको बताएंगे। तो दोस्तों चलते हैं वीडियो की तरफ। दोस्तों आर्मी रैली एप्लीकेशन फॉर्म 2020 कैसे भरें। तो दोस्तों ये फॉर्म निकले हैं, जो भी आर्मी के फॉर्म निकले हैं और निकलने वाले हैं, हर राज्य वाइज ज़िले वाइज ये भर्ती चल रही है। तो इसके फॉर्म आपको कैसे भरने हैं आज हम आपको जानकारी दे दें। दोस्तों दोस्तों आज हम उम्मीदवारों को आवेदन करने के कुछ स्टेप बता रहे हैं जिसमें उम्मीदवार आसानी से आवेदन कर सकते हैं। आप आवेदन आवेदन दो तरीके से कर सकते हैं। पहला, आप आधिकारिक वेबसाइट join Indian army dot N I C dot in पर जाकर आवेदन कर सकते हैं और दूसरा, आप हमारे आर्टिकल पर दिए दिए हुए लिंक के माध्यम से सीधे आवेदन कर सकते हैं। अगर उम्मीदवार के पास आधार कार्ड है तो आवेदन करने में बहुत आसानी होगी। आइए फिर दिखाते हैं हम आपको किस प्रकार से आवेदन होगा। इसमें लिखा है नीचे उन स्टेपों पर एक नज़र डालते हैं। अब बात करते हैं स्टेप्स की। आवेदन करने के लिए उम्मीदवार को सबसे पहले join Indian army dot N I C dot in पर वेबसाइट पर जाना होगा। ठीक है, जब आप वेबसाइट पर जाओगे तो आपका ये वाला पेज खुल खुलेगा, आपका ये ऐसा पेज खुल के आएगा। तो आपको ये ऐसा ज्वाइन indian Army लिखा होगा, इस प्रकार से आपका वो पेज खुल के आएगा। ठीक है दोस्तों, उसके बाद आपको क्या करना है चलो दिखा दें। आधिकारिक वेबसाइट पर जाने के बाद उम्मीदवार को जे सी ओ या ओ आर अप्लाई वाले सेक्शन पर क्लिक करना होगा। तो इसमें दोस्तों आपको जे सी ओ या ओ आर वाला ऑप्शन आपका कहाँ दिख रहा है तो हम आपको दिखा देते हैं। ये जे सी ओ या ओ आर वाला ऑप्शन है, इस पर आपको क्लिक करना होगा दोस्तों। तो आप इस पर क्लिक करोगे तो उसके बाद आपका जो पेज खुल के आएगा वो इस प्रकार से पेज आएगा जिस प्रकार से ये है। तो दोस्तों जब आप उस पर क्लिक करोगे तो आपका इस प्रकार से पेज खुल कर आएगा। उसके बाद जब आप वो पेज निकल आएगा उसके बाद आपको कोने पर दिखाई देगा जे सी ओ या ओ आर अप्लाई ऑन लॉगिन, तो इस प्रकार से लिखा होगा। जब आप अप्लाई लॉगिन पर क्लिक करोगे तो उसके बाद आपका ये लिखा है सेक्शन पर क्लिक करते ही उम्मीदवार के सामने रजिस्ट्रेशन पेज खुल जाएगा। फिर उम्मीदवार को रजिस्ट्रेशन सेक्शन पर क्लिक करना होगा। तो जब आप उसको क्लिक करोगे तो आपका इस प्रकार से एक पेज खुलकर आएगा जिस पर आप अपना आवेदन कर सकते हो। तो दोस्तों इसमें आपको नाम लिखना है, यहाँ आपका नाम आएगा, यहाँ पासवर्ड आएगा, यहाँ कैप्चर कोड है, इसे इसमें भरना होगा। कैप्चर कोड आपको यहाँ भरना होगा। उसके बाद उसके बाद आपको पूरा भरने के बाद इस रजिस्ट्रेशन वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक करना होगा फिर। ठीक है दोस्तों, जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो उसके बाद क्या होगा देखते हैं। क्लिक करते ही उम्मीदवार के सामने रजिस्ट्रेशन से जुड़ी जानकारी आ जाएगी। फिर सारी जानकारी पढ़ने के बाद उम्मीदवार को कंटिन्यू करना होगा। जब आप उस जब आप जब आप इस पर क्लिक कर दोगे, इसे पूरा भरने के बाद जो इसमें मांगेगा, जब आप इस पर क्लिक कर दोगे तो आपको फिर से यही पेज निकल के आएगा इस प्रकार का, जिसमें आपको ये चेक करना होगा कि आपने जो भी उसमें भरा है क्या वो ठीक है। अगर उसमें कोई मिस्टेक है तो आप उससे सुधार सकते हो, एक मौका मिलता है। अगर आपका पूरी तरह से फॉर्म ठीक है तो अच्छी बात है, अगर कोई कमी है तो आप उसे ठीक कर लीजिएगा। ठीक है, और ठीक करने के बाद फिर उसे आप कंटिन्यू ऑप्शन आएगा तो आप उसे कंटिन्यू पे ओके क्लिक कर सक करके फार्म को सबमिट कर सकते हो। जब कंटिन्यू करते ही उम्मीदवार के सामने रजिस्ट्रेशन पेज खुल जाएगा, फिर ध्यान से रजिस्ट्रेशन कर दें। तो इस प्रकार से आप इस फार्म को भर सकते हो। आवेदन फार्म आवेदन फार्म से जुड़ी महत्वपूर्ण कुछ बातें। पहली बात पहली बात यह है, सॉरी, सबसे पहली बात, उम्मीदवारों को आवेदन करते समय सारी ध्यान समय सारी सॉरी क्या लिखा है, उम्मीदवार को आवेदन करते समय सारी ध्यान से भरनी है, यानी कि ये थोड़ा मिस्टेक है। उम्मीद इसमें लिखा उम्मीदवार को आवेदन भरते समय ध्यान से फार्म को भरना है। अगर किसी प्रकार की जानकारी गलत डालता है तो उसका आवेदन फॉर्म रद्द कर दिया जाएगा। दूसरा है, उम्मीदवार आवेदन के दौरान अपना मोबाइल नंबर और ईमेल पे वैलिड डाले, यानी कि आपका मोबाइल नंबर डाले और ईमेल आईडी वो वैलिड हो, ठीक हो, जो आप चलाते हो वो वाली ईमेल आईडी डालनी है, जिस पर आपका एडमिट कार्ड और जो है वो आपको उस पर प्राप्त होगा, उस पर मैसेज आपका आ जाएगा। अब बात करते हैं तीसरा, आवेदन करने के बाद उसका प्रिंट आउट ज़रूर निकालें। तो दोस्तों जब आपका फॉर्म भर जाए तो उसका प्रिंट आउट निकाल कर रख लें, ताकि आपको पता चले कि आपको आपका जब एडमिट कार्ड आए तो आप उससे नंबर उसका डालकर उसे एडमिट कार्ड निकाल सको। तो दोस्तों army rally भर्ती से जुड़ी सभी जानकारी हम अपने चैनल के माध्यम से आपको दे रहे हैं, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हमारी सभी वीडियो आप तक पहुंच सके। तो दोस्तों इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। तो जब तक के लिए thank you, धन्यवाद, गुड बाय।